नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। बिहार में होने वाले इस साल के पंचायत चुनाव के एक नए अपडेट के साथ मैं हाजिर हूं। तो आइए अब जानते हैं आखिर क्या है नया अपडेट। बिहार में इस साल होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर एक बार फिर से बड़ा अपडेट सामने आया है। आपको बता दें कि जैसे जैसे पंचायत चुनाव नजदीक आता जा रहा है, ऐसे में पंचायत की राजनीति अपने चरम पर पहुंच गई है। उम्मीदवार जहां वोट मांगने के लिए मतदाता के दरवाजे पर पहुंच रहे हैं, तो वहीं चुनाव आयोग भी पंचायत चुनाव को लेकर कमर कस ली है। राज्य निर्वाचन आयोग ने सभी जिलाधिकारियों को निर्देश दिया है कि मतदाताओं को बूथों को लेकर किसी तरह की परेशानी नहीं हो, इसके लिए सभी बूथों का निरीक्षण किया जा चुका है। मतदाताओं की शिकायतों के आधार पर मुखिया के घर से 100 मीटर के अंदर कोई बूथ नहीं हो। इसके साथ ही इस बात की भी जांच के आदेश दिए गए हैं कि किसी भी मतदाता को वोट देने के लिए 2 किलोमीटर से अधिक दूरी तक नहीं जाना पड़े। आयोग की तरफ से यह भी कहा गया है कि किसी भी वार्ड में बूथ का भवन जर्जर हो तो उसकी भी जांच करें। नए सरकारी भवन में बूथ बने, नहीं तो चलंत बूथ का गठन किया जाए। आपको बता दें कि राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव को लेकर राज्य के सभी जिलाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर बूथों की स्थिति की समीक्षा की। आयोग ने जिलाधिकारियों को निर्देश दिया कि मतदाता सूची के अपडेट में इस बात का ध्यान रखा जाए कि कोई भी योग्य मतदाता वोट देने से वंचित न हो। आयोग ने जिलाधिकारियों को कहा कि निर्धारित समय पर मतदाता सूची तैयार करें और बूथों का गठन का काम पूरा करें। संशोधित मतदाता सूची के अंतिम प्रकाशन के लिए जिलों को उपलब्ध कराए गए सॉफ्टवेयर की भी समीक्षा की गई। उन्होंने इसको लेकर कहा कि अंतिम प्रकाशन 19 फरवरी को प्रकाशित की जानी है। आयोग ने यह भी कहा कि पंचायत चुनाव को लेकर मतदाता केंद्रों के गठन की प्रक्रिया के दौरान दिशा निर्देश का पालन किया जाना आवश्यक है। इधर जिला निर्वाचन पदाधिकारी ने कहा कि अपने स्तर से इसकी पूरी जांच कर लें। बैठक में आयोग ने यह भी कहा कि अप्रैल से मई में पंचायत चुनाव की संभावना को लेकर सभी पदाधिकारी और कर्मी तैयार हो जाए। इससे यह साफ होता दिख रहा है कि इस साल पंचायत चुनाव अप्रैल से मई के बीच में होना तय है। बिहार में इस साल होने वाले पंचायत चुनाव पुराने पंचायत चुनाव से कई तरह से अलग होंगे। इस साल पहली बार चुनाव होगा। इस साल पहली बार ईवीएम के माध्यम से चुनाव होगा। इतना ही नहीं, इस बार बूथ पर मतदाताओं की संख्या भी कम होगी। आपको बता दें कि इस बार कोरोना काल के कारण पंचायत चुनाव में एक बूथ पर 700 से ज्यादा मतदाता नहीं रह सकते हैं। कोरोना काल को ध्यान में रखते हुए चुनाव आयोग ने इस तरह के बदलाव किए हैं। इधर आयोग ने ईवीएम से मतदान कराने के पीछे दिए गए अपने तर्क में कहा है कि ईवीएम से मतदाता ईवीएम से मतदान करने में चुनाव की निष्पक्षता बनी रहेगी। चुनाव में किसी तरह की गड़बड़ी होने से बचा जा सकता है। इधर पंचायत चुनाव से पहले ही 300 मुखिया और सरपंच पर गाज गिर गई है। आयोग ने पहले ही यह साफ कर दिया है कि प्रदेश में 100 से अधिक नगर पंचायत बनेंगे। ऐसे में 300 से अधिक मुखिया और सरपंच चुनाव नहीं लड़ सकते, क्योंकि परिसीमन में उनका गांव नगर पंचायत के दायरे में आ, आ सकता है। इसके साथ ही चुनाव आयोग ने कहा है कि इन परिसीमन वाले इलाके में भवन निर्माण का कार्य नहीं होगा।
ऐसे में अब पंचायत चुनाव को लेकर बिहार में सियासत तेज हो गई है। बिहार और पंचायत से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।